नमस्कार दोस्तों, 3 सितंबर को आपके लिए एक अच्छी खबर लेके आ गया हूं, एक गुड न्यूज़ लेके आ गया हूं कि पीएफ ऑफिस की वेबसाइट में बहुत दिनों से कुछ प्रॉब्लम चल रही थी जिसके अंदर आप अपना uan activate नहीं कर पा रहे थे। ऑल ओवर इंडिया में लोग परेशान थे और इसके बारे में सबसे पहले मैंने आपको वीडियो बना के दी थी कि uan activate नहीं हो पा रहा है। एक वीडियो नहीं, दो वीडियो बना के दी थी और साथ में ही मैंने ये भी प्रॉमिस किया था कि जब ये एरर ठीक होगा मैं आपको तुरंत बताऊंगा। मेरे पास सुबह सात बजे से एसएमएस आना शुरू हो गए थे कि सर uan activate होना शुरू हो गया है। जैसे ही मैं सो के उठा हूँ, मैंने यहाँ पे एसएमएस डाल दिया है कि uan activate अब हो रहा है, आप लोग चेक कीजिए। और अभी मैं साढ़े ग्यारह बजे जब ये कंफर्म हो चुका है, जब मैंने खुद भी uan activate करके देख लिया है, उसके बाद मैं आपको यहाँ यूट्यूब पे इंफॉर्मेशन डाल रहा हूँ। तो आपको इस चैनल पे सबसे सटीक और सबसे फास्ट जानकारी मिलती है, तो इसके लिए आप इस चैनल को सपोर्ट करें सब्सक्राइब करके। हमें दो लाख सब्सक्राइबर पूरे करने हैं इस साल के एंड तक। अब इस uan को एक्टिवेट होने के बाद किस तरह से प्रोसेस करना है, क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी होती है, इसकी एक कंप्लीट वीडियो मैं आपको अब दिखाने वाला हूं। उस वीडियो को देखिए जहां पे ना केवल आपको uan activate, उसके बाद क्या करना होता है, केवाईसी कैसे देखनी होती है, सर्विस रिकॉर्ड कैसे देखना हो, ए टू जेड जानकारी आपको मिलेगी। तो अब आप अपना uan पहले एक्टिवेट करना सीखिए, उसके बाद क्या करना है वो सीखिए, और उसके बाद आप चाहें तो यहाँ पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कि काम हो तभी सब्सक्राइब करना है, काम ना हो बिल्कुल सब्सक्राइब मत कीजिए। तो चलिए फटाफट देखते हैं कि कैसे इसे किया जाता है। uan activate करने के लिए इस वेबसाइट पे आ जाना है। यहाँ सबसे पहले आपको फॉरगेट पासवर्ड करके देखना है कि भाई मेरा एक्टिवेट है या नहीं है, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ uan number एंटर कर रहा हूँ, इसको करने के बाद फिर मैं यहाँ पे कैप्चा कोड डालूंगा। यहाँ पे लिखा आ रहा है uan not active. अब हमें कहाँ जाना है, होम पे वापस जाएंगे, नीचे आ जाना है, इंपॉर्टेंट लिंक्स के अंदर एक्टिवेट uan पे आना है। यहाँ पे हमें अपना uan number एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर एंटर करना है, नाम एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, मोबाइल नंबर एंटर करना है, जो आधार कार्ड में लगा हो वही वाला, कैप्चा कोड एंटर करना है, जो भी आपका स्मॉल कैपिटल हो वो ध्यान से वैसा ही टाइप करना है। यहाँ पे आपने ये डिटेल्स एंटर कर ली है और उसके बाद आपको आधार वाला मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला जाता है। ओटीपी हमने एंटर कर दिया। उसके बाद यहाँ वैलिडेट का बटन दबाया, ये हमारा uan number activate हो चुका है। अब जब एक्टिवेट हो गया, आपके पास एसएमएस आ जाएगा।
और एसएमएस में आपको एक पासवर्ड बना बनाया आएगा। वो पासवर्ड अगर आप ना समझ पाएँ तो आप सीधे फॉरगेट पासवर्ड पे आ जाइए और वापस से अपने मनपसंद का पासवर्ड यहाँ पे बना सकते हैं। तो आपके पास कुछ इस तरह का एसएमएस आएगा जहाँ पे ऐसा लिखा होगा कि आपका uan activate हो गया है और आपका पासवर्ड इस तरह का कुछ लिखा हुआ है। तो आप ये वाला पासवर्ड अगर एंटर करेंगे तब जाके आप न्यू पासवर्ड बनाने के लिए कहेगा। तो मैं आपके सामने ये प्रोसेस करके दिखा रहा हूँ, एक कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए अब हम यहाँ पे क्या करने जा रहे हैं, अब यहाँ पे जो मेरा पासवर्ड बाय डिफ़ॉल्ट आया है वो मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ और ये एंटर करने के बाद आपको ऑटोमेटिक कहेगा कि आप अपना पासवर्ड बदलिए। तो अच्छी चीज़ है आ, क्योंकि ये पासवर्ड तो कोई याद नहीं रख सकता है और आपको तो आपका पासवर्ड पता होना चाहिए, तो आप अपनी चॉइस का पासवर्ड बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये प्रोसेस को फॉलो कीजिए और आप अपना uan activate करेंगे। मैं आपको आगे का भी प्रोसेस दिखाऊंगा कि कैसे इसमें और चीज़ें की जाती हैं। कैप्चा कोड और ओटीपी डालने के बाद हम सबमिट कर रहे हैं। सबमिट करने के बाद हमें कहेगा कि भाई आप अपना पासवर्ड बदलिए। तो जो पासवर्ड आपका लंबा चौड़ा सा आया था पासवर्ड, उसको आप एंटर कर दीजिए ओल्ड पासवर्ड में और न्यू पासवर्ड में आप अपनी चॉइस से पासवर्ड बना लीजिए। फ़िलहाल मैं यहाँ पे जो पासवर्ड बना रहा हूँ बहुत सिंपल सा पासवर्ड बना रहा हूँ, आपको भी सिंपल सा ही बनाना है। इस चीज़ को बिल्कुल परवाह मत कीजिए कि आपका पासवर्ड सिंपल होगा तो कोई खोल लेगा। हर बार खोलने के लिए ओटीपी चाहिए होता है। तो आप निश्चिंत होकर अपना आसान से आसान पासवर्ड बनाइए। देखिए यहाँ पे फिर से ओटीपी पूछ रहा है, तो आप नए हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, पीएफ में हर बार लॉगिन करने के लिए ओटीपी लगता है और हर तीन तीन महीने पे जो आप पासवर्ड बना रहे हैं वो बदल दिया जाता है। तो इस तरह से आपको एक बार नहीं कई बार यहाँ पे अपना ओटीपी एंटर करने की ज़रूरत पड़ सकती है, तभी आपका लॉगिन हो पाएगा। ये हमने अपना आधार ओटीपी डाल दिया, अब जाके हमारा पासवर्ड बदल गया है। देखिए इस तरह से पासवर्ड हमारा बदल गया। अब जो मैंने नया पासवर्ड बनाया था फिर से मुझे उसे डाल के ओपन करना पड़ेगा। तो काम ये काफ़ी मुश्किल है, आम लोग अगर इसे करना चाहें तो थोड़ा सा मुश्किल आ सकती है, लेकिन मैं आपको एक एक स्टेप दिखा रहा हूँ, समझा रहा हूँ। अगर आपको वीडियो समझ आए तो आप ज़रूर से चैनल को सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब करके। फ़िलहाल जो मेरा नया पासवर्ड मैंने बनाया है इसको मैंने यहाँ पे अपडेट कर दिया है ताकि मेरे कंप्यूटर में ये सेव हो जाए और फ्यूचर में मेरे को ओपन करना हो तो पासवर्ड मैं भूलूँ ना। अब अगेन मैं यहाँ पे ओटीपी डाल रहा हूँ, बस थोड़ा सा और बचा है। मैं यहाँ पे लॉगिन करके आपको दिखा देता हूँ कि पहली बार आपका लॉगिन होता है तो किस तरह से चीज़ें नज़र आती हैं, किस तरह से चीज़ें देखने को होती हैं। आपको अपना अब खोलने के बाद ये देखना है कि क्या आपका आधार कार्ड लगा हुआ है। आधार कार्ड तो लगा ही है, क्या आपका पैन कार्ड और बैंक लगा है या नहीं लगा है। अगर पैन कार्ड और बैंक ना लगा हो तो आपको उसे अपडेट करना होता है। अपडेट करने के लिए आपकी जो रिक्वेस्ट है कैसे लगाई जाती है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। ये यहाँ पे हमने अपना ओटीपी एंटर कर दिया।
अब जाके हमारा फाइनली यहाँ लॉगिन हो पाया है और अब हम अपना देख सकते हैं कि हमारे प्रोफाइल में क्या-क्या जानकारी डली हुई है। हमारा आधार कार्ड डला है, पैन कार्ड नहीं डला है और बैंक डला हुआ है। ये तीन चीज़ें हमारी डली हुई हैं। और बाकी आ, बाकी हमें अब सर्विस भी देखना होता है, व्यू में जाना है, सर्विस हिस्ट्री पे जाना है और हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी कितनी कितनी जगह पे सर्विस है। तो फ़िलहाल तीन जगह पे सर्विस करी गई है और ये भी ज़रूरी चीज़ है कि अगर तीन जगह करी गई है तो आपको ट्रांसफ़र भी करना होता है। तो ऑनलाइन सर्विस पे जाके एक बार ट्रैक क्लेम स्टेटस में देख लेना है कि क्या मेरा कोई ट्रांसफ़र हुआ है। अगर ट्रांसफ़र नहीं हुआ है तो आपको ट्रांसफ़र भी करना पड़ सकता है। कैसे ट्रांसफ़र किया जाएगा, कैसे केवाईसी की जाएगी, सारी वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगी। फ़िलहाल देखो यहाँ केवाईसी में हम आ गए और केवाईसी में आके अगर हम यहाँ पे अपना पैन कार्ड लगाना चाहें तो पैन कार्ड लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से पैन कार्ड पे टच करेंगे, पैन कार्ड लग जाएगा। बाई चांस आपको बैंक बदलना हो कि ये बैंक नहीं चाहिए, हमें दूसरा बैंक चाहिए, तो बैंक पे टच करो, अपना बैंक डिटेल एंटर करके यहाँ पे सेव का बटन है, ये दबा के आप अपना काम कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने एक कंप्लीट वीडियो देखी कि कैसे हमें uan activate करना है, एक्टिवेट के बाद हमें क्या-क्या और चीज़ें करने की ज़रूरत पड़ सकती है। कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिली है। अगर आपको लगे कि मैंने आपको सही बताया है तो आप चैनल को सपोर्ट ज़रूर करें, सब्सक्राइब करके। मिलेंगे अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।